नमस्कार, स्वागत है आपका Capital TV Bihar के स्पेशल शो बिहार के चौसर में और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। देखिए, राजद के स्थापना दिवस के मौके पर लालू प्रसाद यादव ने एक बड़ी बात कही थी, जिसको लेकर सियासी हलचल भी तेज हो गई थी। लालू यादव ने कहा था कि केंद्र सरकार पांच साल का कार्यकाल पूरा नहीं कर पाएगी। इतना ही नहीं, तेजस्वी यादव ने भी इसी बात को दोहराया था, लेकिन उस वक्त कुछ लोगों ने इस बात को लेकर मजाक भी बनाया था। तो वहीं भाजपा वाले इस बात पर यह कहते हुए नजर आ रहे थे कि उनके पास कोई मुद्दा नहीं है, इसलिए विपक्ष बार-बार इस चीज को दोहराए जा रही है। लेकिन अब मामला बिल्कुल अलग होता हुआ नजर आ रहा है और ऐसा लग रहा है कि शायद उनकी बातें सच हो जाएगी, क्योंकि जिस तरह से भाजपा की नीतियों के विरुद्ध मित्र दल होते जा रहे हैं, वैसे में वर्तमान सरकार पर कठिनाइयों का एक दौर शुरू तो हो ही गया है। विशेष राज्य का दर्जा, जातीय जनगणना, बढ़ा हुआ आरक्षण प्रतिशत को नौवीं अनुसूचित में शामिल करने के पेच तो पहले से थे। अब सीएम योगी आदित्यनाथ का कांवड़ यात्रा के रास्ते पर दुकानदारों को अपना नाम और धर्म लिखने की अनिवार्यता ने एक बार फिर से बवाल खड़ा कर दिया है। इंडिया गठबंधन के मित्र दलों का तो विरोध सर चढ़कर बोल रहा है, पर मुश्किल यहाँ यह है कि एनडीए के मित्र दल भी उसी सुर में आवाज उठाने लगे हैं। लेकिन एनडीए में शामिल दलों के विरोध का मतलब विरोध के लिए विरोध करने से ज्यादा कुछ नहीं है। 22 जुलाई से कांवड़ यात्रा अपने इष्ट देव को जल अर्पित करने को लेकर शुरू होने वाली है। कांवड़ यात्रियों के लिए बड़ा कदम उठाते हुए सीएम आदित्यनाथ ने पूरे उत्तर प्रदेश में कांवड़ मार्गों पर खाने पीने की दुकानों पर नेम प्लेट लगाने का आदेश दिया। आदेश में साफ कहा गया है कि हर हाल में दुकानों पर संचालक मालिक का नाम लिखा होना चाहिए। इसके साथ ही उसे अपने धर्म के बारे में भी लिखना होगा। दरअसल उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से यह फैसला कांवड़ यात्रियों की आस्था की सूचिता बनाए रखने के लिए लिया गया है। इसके साथ ही हलाल सर्टिफिकेशन वाले प्रोडक्ट बेचने वालों पर भी कार्रवाई के निर्देश जारी किए गए हैं। हालांकि शुरुआत में यह फैसला सिर्फ मुजफ्फरनगर जिले तक सीमित था, लेकिन अब राज्य सरकार के आदेश पर पूरे राज्य में इसे लागू कर दिया गया है। बिहार के संदर्भ में योगी आदित्यनाथ के इस फैसले के बाद आरजेडी की तरफ से हमला काफी तेज हो गया। राज्य में अभी चार विधानसभा पर चुनाव होने हैं और यदि वर्ष 2025 के पहले चुनाव हुए तो एनडीए के कई मित्र दलों में परेशानी बढ़ जाएगी। जनता दल यूनाइटेड की राजनीति की तो धुरी ही थ्री सी यानी कि क्राइम, करप्शन एंड कम्युनलिज्म रहा है। लोजपा तो इस बात की वकालत करती रही है कि उप मुख्यमंत्री मुस्लिम से हो। हालांकि विधानसभा चुनाव में अभी देरी है, मगर लोजपा और जदयू की तरफ से योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर उनकी टिप्पणी आ चुकी है। जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय प्रवक्ता केसी त्यागी ने योगी सरकार के निर्देश को धार्मिक विभेद पैदा करने वाले बताते हुए साफ कहा है कि मुजफ्फरनगर पुलिस का वह आदेश वापस लिया जाना चाहिए। इसमें कांवड़ यात्रा मार्ग पर स्थित भोजनालयों को अपने मालिकों के नाम प्रदर्शित करने को कहा गया है, क्योंकि इससे सांप्रदायिक तनाव पैदा हो सकता है और धर्म या जाति के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए।
nitishkumar की पार्टी जदयू के प्रवक्ता केसी त्यागी ने भी फैसले पर एक बार फिर से समीक्षा करने की मांग उठाई है। उन्होंने कहा कि ऐसा कोई भी आदेश जारी नहीं किया जाना चाहिए जिससे कि समाज में सांप्रदायिक विभाजन पैदा हो। एनडीए की केंद्र सरकार में शामिल केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान ने भी सीएम योगी आदित्यनाथ के फैसले पर सवाल खड़े किए हैं और कहा है कि मेरी लड़ाई जातिवाद और सांप्रदायिकता के खिलाफ है, इसलिए जहां कहीं भी जाति और धर्म के विभाजन की बात होगी मैं उसका कभी भी समर्थन नहीं करूंगा। वरिष्ठ पत्रकारों की माने तो उनका कहना है कि योगी आदित्यनाथ सरकार के जिस निर्देश के विरुद्ध जदयू या लोजपा का बयान आया है वह अपने अपने वोट बैंक की चिंता से ज्यादा कुछ नहीं है। वैसे भी जदयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता केसी त्यागी का विरोध अपने दल की नीतियों के समर्थन भर है। हाँ, nitishkumar का कुछ बयान अगर आता है तो मामला ज्यादा पेचीदा हो सकता है। अब रहा chirag paswan के विरोध का, तो वह भी विरोध के लिए विरोध है। एनडीए में बने रहने के लिए जितना संघर्ष चिराग ने किया वह इस छोटे से मसले पर सरकार गिराने की बात कभी नहीं सोच सकते। लेकिन जिस तरह से बयानबाजियों का दौर चल रहा है और अपने ही खेमे के खिलाफ जाकर एनडीए और जदयू की तरफ से बयानबाजियां की जा रही है, उसके बाद से कहीं ना कहीं ऐसा तो लगता है कि चिराग पासवान और जदयू के मन में, यानी कि nitishkumar की पार्टी के मन में भी कुछ ना कुछ जरूर चल रहा है, क्योंकि पहले से भी कई सारे मुद्दे हैं, जैसा कि हमने आपको बताया कि आरक्षण का मामला हो, जातीय जनगणना का मामला हो या फिर बिहार को विशेष राज्य दर्ज, का दर्जा देने की बात हो, इन सारे मामलों को लेकर अलग पेच फंसा हुआ है और अब यह नया मामला सामने आ गया है। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि तेजस्वी यादव और लालू प्रसाद यादव ने जो बातें पहले कही थी वह क्या वाकई में सच होने वाली है, क्या उनकी भविष्यवाणी सच हो जाएगी? आपका इस पे क्या कहना है, कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। वीडियो को शेयर करें और आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। देखते रहे Capital TV Bihar। धन्यवाद।